हेलो दोस्तों, welcome back to my channel. अगर आपने अभी तक मेरे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो जल्दी से मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर दें। एपिसोड सेवन की शुरुआत में चनलिंग गुशन से कहती है कि मैं तुम्हें पसंद करती हूँ। इसके साथ ही गुशन को चैट रूम में चनलिंग का मैसेज आता है कि मैं बस अपने क्रश से अपनी फीलिंग्स कन्फेस करने ही वाली हूँ। चनलिंग कहने लगती है कि अगर तुम मुझे अच्छे से जानते नहीं हो तो हम लोग पहले दोस्त बन जाते हैं। गुशन कहता है कि मैं तुम्हें पसंद नहीं करता हूँ। गुशन ने माइक लगाया होता है, इसलिए ये बात सभी स्टूडेंट सुन लेते हैं और सभी लोग अब इन्हें ही देख रहे होते हैं। गुशन कहता है कि ना अब और बाद में मैं तुम्हें कभी पसंद करूंगा क्योंकि तुम मेरी टाइप की लड़की नहीं हो। ये सब सुनकर चलने को बहुत बड़ा शौक लगता है। गुशन ये कहने के बाद यहाँ से चला जाता है। चलने को ये सब सुनकर बहुत ही दुख पहुंचा होता है और अब सभी स्टूडेंट चलने को देखकर हंस रहे होते हैं। अब चलने जब बाहर आती है तो यहाँ पर बारिश हो रही होती है। गुशन जुनन के साथ जब यहाँ पर आता है तो ये चलने को यूं खड़ा हुआ देखकर जुनन से कहता है कि तुम ये अम्ब्रेला उसको दे दो। जुनन ये अम्ब्रेला लेकर चलने के पास जाता है, कहता है कि गुशन ने तुम्हें ये अम्ब्रेला दी है। चनलिंग एक नजर गुशन को देखती है और फिर कहती है कि मुझे इसकी जरूरत नहीं है, तुम्हारा शुक्रिया। ये कहकर चनलिंग बारिश में यूं ही चली जाती है। गुशन को चनलिंग को यूं देखकर अच्छा नहीं लग रहा होता और चनलिंग वापस जाते हुए रो रही होती है। अपने डोम वापस आकर चनलिंग गुशन के पोस्टर को देखते हुए रो रही होती है और इसको वो सभी मोमेंट्स याद आ रहे होते हैं जो इसने गुशन के साथ स्पेंड किए होते हैं। चनलिंग अब गुशन के रिजेक्शन को याद करके बुरी तरह से रोने लगती है। इन सभी के साथ गेम खेलते हुए अपना टारगेट सेट किए बगैर ही शूट करना स्टार्ट कर देती है। एक दफा तो ये ग्रेनेड फेंकते हुए गेम में मर भी जाते, जब ये दूसरी दफा यही सब कुछ करने के लिए चाह रही होती तो जुनन इसको रोक लेता है। तो जुनन इसको गुस्से में कहती कि क्या तुम भी मरना चाहते हो, मुझे जाने दो। जुनन कहते कि तुम्हें हो क्या गया है, तुम रो क्यों रही हो। इसको रोता हुआ देखकर गुशन भी परेशान हो जाता है और इसके पास आकर पूछने लगता है कि आखिर तुम रो क्यों रही हो, तुम्हें क्या हुआ है। तो चनलिंग चिल्लाते हुए कहती है कि मेरा दिल टूट गया है। गुशन हैरान होते हुए कहता है कि क्या तुमने वाकई में अपनी फीलिंग्स कन्फेस कर दी। चनलिंग कहती है कि हाँ। गुशन को तो ये सुनकर बहुत खुशी हो रही होती है और अपनी हंसी को कंट्रोल करते हुए ये उस लड़के को बुरा भला कहना शुरू कर देता है और चलने को चेयर अप करते हुए कहता है कि आज के डिनर मेरी तरफ से है। चलने रोते हुए कहती कि मेरा दिल टूटा है और तुम डिनर करवा रहे हो, क्या तुम्हारे पास दिल नहीं है। लूता कहने लगता है कि कितना स्टूपिड लड़का है जिसने हमारी डोट्रेस्ट का दिल तोड़ा है, मैं चियांगचंग जाकर उससे बदला लूंगा। मेशा कहता है कि हाँ मैं भी कल तुम्हारे साथ चलता हूँ। चलने कहती है कि बीजिंग कैंपस जाओ, दोंगदिंग यूनिवर्सिटी में गुशन नामी लड़के को ढूंढो और मेरी खातिर उसकी खूब धुलाई करो। गुशन का नाम सुनकर ये सारे ही शौक में आ जाते हैं। सबसे ज्यादा शौक में तो गुशन होता है। गुशन कहते हैं कि कल तो तुम अपने क्रश गन किंग के साथ डुओ नहीं कर रही थी, तुमने मुझे खुद उसके बारे में बताया था। चलने कहते कि मैं तो सुबह ग्रेजुएशन सेरेमनी में थी, मैंने अपनी कजन को अपना अकाउंट यूज करने के लिए दिया था, उसका तो कन्फेशन सक्सेसफुल हो गया। गुशन ये सुनकर घबरा जाता है, कहने लगता है कि इसका मतलब सुबह तुम गेम नहीं खेल रही थी। चलने कहती है कि उस टाइम पर तो मैं गुशन से अपनी फीलिंग्स कन्फेस कर रही थी, बल्कि ये कहना बेहतर होगा कि गुशन ने मुझे रिजेक्ट कर दिया, वो भी सबके सामने। ये सुनते ही गुशन के हाथ से गन नीचे गिर जाती है। अब गुशन को कोई शूट करता है तो ये नीचे बैठ जाता है। चलनिंग गुशन से कहती है कि तुम्हें देखकर ऐसा क्यों लग रहा है जैसे तुमने कुछ गलत कर दिया है। गुशन कहता है कि मुझे शूट किया गया इसलिए मुझे बुरा लग रहा है। अब चनलिंग इन सबके सामने गुशन को बुरा भला कहना शुरू कर देती है। गुशन कहने लगता है कि हो सकता है कि गलत फहमी हो गई हो, उसका कहने का ये मतलब ना हो। चनलिंग कहती है कि अगर ऐसा हुआ तो फिर मैं उसकी गाड़ी के टायर पंचर कर दूंगी या उसके डिप्लोमा को सबके सामने फाड़ दूंगी। गुशन इसको अपनी तरफ से क्लियर करने की कोशिश कर रहा होता है, लेकिन बार बार गुशन को तीर आकर लगी जा रहे होते हैं, इसी वजह से ये यहीं पर गिर जाता है। अब गुशन तो बहुत ज्यादा परेशान होकर नीचे लेटा होता है तो जुनन कहने लगता है कि तुम जाकर उसको बता देना कि गेम में तुम्हारा नाम कैंपस हंक है। तो मेशा इसको बात पूरी करने नहीं देता और इसके मुंह पर पंच मार देता है। चुनन कहता है कि तुम सही हो, उसका रिएक्शन यही होगा। गुशन कहता है कि मुझसे झूठ बोलना नहीं चाहता। चुनन कहता है कि फिर अपनी कैंपस हंक की आइडेंटिटी से ही उससे बात करो और तब तक इंतजार करो जब तक उसका गुस्सा उतर नहीं जाता। मेशा कहता है कि अगर ये सब कुछ चलने को बता देगा तो कैंपस हंक और गुशन दोनों ही मर जाएंगे। गुशन को तो कुछ भी समझ नहीं आ रही होती कि अब ये आगे क्या करने वाला है। दूसरी तरफ चलनिंग ड्रिंक करते हुए बहुत ज्यादा रो रही होती है। ये इंशो उसको कंफर्ट करने की कोशिश कर रही होती है कि सब कुछ ठीक हो जाएगा। अब चलनिंग की फ्रेंड्स ग्रेजुएशन खत्म होने के बाद वापस अपने घर जा रही होती हैं। इंशो चलनिंग से कहती है कि अगर तुम अच्छा फील नहीं करो तो तुम हमारे पास आ सकती हो। चलनिंग कहती है कि मैं ठीक हूँ, तुम लोग मेरी फिक्र नहीं करो, जब मैं अपने लिए घर रेंट पर ले लूंगी तो तुम लोग मेरे घर आना हैंग आउट करने के लिए। इसकी फ्रेंड्स इसको बाय कहती हैं और यहाँ से चली जाती हैं। आज जब होंगचे ऑफिस आती है तो ये चलनिंग को देखकर कहती है कि आज तुमने मेकअप नहीं किया। तो चलनिंग कहती है कि मेरे पास इस सब के लिए वक्त नहीं है, मुझे अपने करियर पर फोकस करना है। ऑफिस आते हुए चनैन गुशन को काम के बारे में बता रहा होता है और गुशन का इसकी किसी भी बात पर ध्यान नहीं होता और ये चलनिंग की वजह से बहुत डाउन दिखाई दे रहा होता है। अब लिफ्ट खुलती है तो लिफ्ट में चलनिंग भी आ जाती है। चलनिंग को देखते ही गुशन अपना पोस्चर ठीक कर लेता है। गुशन चलनिंग से बात करना चाह रहा होता है लेकिन चलनिंग नेक्स्ट फ्लोर पर ही उतर जाती है। गुशन ये देखकर इसके पीछे जाता है। चलनिंग अपने रिइंबर्समेंट फॉर्म पर स्टैम्प लगवाने के लिए आती है लेकिन मैम थोड़ी बिजी दिखाई दे रही होती है। चलनिंग कहती है कि एक स्टैम्प ही तो है, फिर मेरा काम हो जाएगा। इतने में ही यहाँ पर गुशन भी आ जाता है। गुशन को देखते ही कहने लगती है कि तुम खुद यहाँ पर आ गए हो, तुम्हें किस चीज की जरूरत है। गुशन कहता है कि मैं यहाँ पर स्टेशनरी परचेज ऑर्डर के लिए आया हूँ। तो ये कहने लगती है कि इतने छोटे मोटे काम के लिए तुम्हें किसी और को भेज देना चाहिए था। चलने को गुस्सा आ रहा होता है, कहने लगती है कि मैं यहाँ पर पहले आई थी और गुशन से कहती है कि तुम प्लीज लाइन में वेट करो। ये सुनते ही गुशन पीछे हट जाता है। इतने में ही चलनिंग के फॉर्म पर स्टैम्प लग जाती है तो ये अपना फॉर्म लेकर यहाँ से चली जाती है। गुशन इसके पीछे भागता हुआ आता है और इसको रोकता है। चलनिंग इससे पूछते कि तुम्हें क्या चाहिए तो गुशन कहता है कि मैं कल के बारे में तुमसे बात करना चाहता हूँ। चलनिंग कहती कि तुम्हें कल के बारे में क्या बात करनी है, तुमने कल सबके सामने मुझे रिजेक्ट कर दिया था और मैंने तुम्हारे फैसले को एक्सेप्ट कर लिया, इसलिए अब हमारा जो भी इंटरेक्शन होगा वो सिर्फ प्रोफेशनली होगा और जब भी तुम्हें मुझसे काम के रिलेटेड कोई बात करनी हो तो मुझे डिंग डॉग के जरिए कांटेक्ट करना। ये कहकर चिलनिंग यहाँ से चली जाती है। आज मीटिंग में गुशन और चियांग अपने अपने प्रोजेक्ट्स के फ्यूचर गोल्स के बारे में मिस चेन को बता रहे होते हैं। मिस चेन को एक कॉल आती है जिसको सुनने के लिए वो चली जाती हैं। तो जियांग कहने लगता है कि हमारा डिपार्टमेंट कंपनी को पैसे कमा कर देता है ताकि वो तुम लोगों पर स्पेंड कर सके। गुशन कहता है कि हम लोग दो साल में जो हासिल करने वाले हैं तुम और तुम्हारा डिपार्टमेंट उसको कभी भी मैच नहीं कर पाओगे। मीटिंग से वापस आते ही जियांग अब सभी अपने टीममेट्स पर गुस्सा कर रहा होता है कि हमारी परफॉर्मेंस इतनी अच्छी नहीं है। लंच ब्रेक में गुशन कैफेटेरिया में चलने के आने का इंतजार कर रहा होता है। चलने यहाँ पर बुक पढ़ते हुए आती है, इसलिए गुशन को नोटिस नहीं करती। अब गुशन जल्दी से अपना खाना लेकर चलने के पास आता है, कहता है कि क्या मैं यहाँ पर बैठ सकता हूँ। गुशन को देखते ही होंगचा कहती है कि हाँ हाँ तुम हमें ज्वाइन कर सकते हो। गुशन को अपने सामने बैठा देखकर चलने कहती है एक फाइल थी जो कि मैंने सेव नहीं की, इसलिए मुझे जल्दी से जाना होगा। ये कहकर चलने जाने लगती तो होंगचा इसको रोकते हुए कहती है कि अगर तुम मुझे यहाँ पर अकेला छोड़कर चली गई तो सिचुएशन बहुत ऑकवर्ड हो जाएगी। चलने इसकी बात सुनकर रुक जाती है। होंगचा गुशन से कहने लगती है कि डिपार्टमेंट की सभी लड़कियां तुम्हारे बारे में गॉसिप करती रहती है, इसलिए मैं जानना चाहती हूँ कि क्या तुम्हारी कोई गर्लफ्रेंड है। गुशन कहता है कि मैं काम में बहुत बिजी होता हूँ, इसलिए मेरे पास इन सब चीजों के लिए वक्त नहीं है। होंगचा कहती है कि फिर तो बहुत सारी लड़कियां तुमसे अपनी फीलिंग जरूर कन्फेस करती होंगी। गुशन कहता है कि हाँ। गुशन चलने की तरफ देख रहा हो तो चलने कहती है कि तुम मुझे इसलिए देख रहे हो क्योंकि तुम मुझे ये बताना चाहते हो कि मेरे जैसी लड़कियां तुमसे अपनी फीलिंग कन्फेस करने के लिए बहुत ही आम है। गुशन ये सुनकर अपसेट दिखाई दे रहा होता है कि चलने इसको गलत समझ रही है। कैफेटेरिया में खाना खत्म हो गया होता है, इसलिए गुशन को कुछ भी नहीं मिला होता तो होंगचा ये देखकर कहती है कि तुम हमारे साथ खाना शेयर कर सकते हो। गुशन जब चिकन ट्राई करता है तो बहुत ज्यादा स्पाइसी होता है। चलने इसको यूं देखकर कहती है कि तुम डक सूप ट्राई करो, ये एक्स्ट्रा स्पाइसी है। गुशन इसको इनकार नहीं कर पाता और इसको ये खाना पड़ता है। गुशन से स्पाइसेस बिल्कुल भी बर्दाश्त नहीं हो रहे होते। ये देखकर होंगचा इसके लिए पानी लेने के लिए चली जाती है। गुशन चलने से कहता है कि हमारे दरमियान कल जो कुछ भी हुआ मैं तुम्हें उसके बारे में एक्सप्लेन करना चाहता हूँ। चलने कहती है कि जो कुछ भी हुआ वो अब माजी का हिस्सा है, इसीलिए कुछ भी एक्सप्लेन करने की जरूरत नहीं है। गुशन कहता है कि पहले तो मेरी बात सुन लो, बाद में इसका फैसला कर लेना। चलने यहाँ पर सुजन को देखती है, फौरन इसको यहाँ पर बुला लेती है और गुशन से कहती है कि हमें अपने डिपार्टमेंट के प्रोजेक्ट से रिलेटेड कुछ बात करनी है। ये सुनकर गुशन कहता है कि तुम दोनों बात करो, यहाँ से चला जाता है। जुनन गुशन से कहता है कि तो चलनिंग असल में ऐसी है, ये काफी बोल्ड है। गुशन जाते हुए कहता है कि अब ये ज्यादा क्यूट है। तो जुनन कहता है कि अब मुझे मालूम हो गया है कि डो ट्विस्ट असल जिंदगी में कैसी है। अब चलनिंग को अपने डोम से कॉल आती है कि इसे जल्द से जल्द अपना रूम खाली करना होगा। अब चलनिंग चैट रूम में सबको बताने लगती है कि आज गुशन ने इसके साथ क्या किया। चलनिंग कहती है कि मैं गुशन से कुछ कहना चाहती थी लेकिन इतने सारे लोग मौजूद थे इसलिए मैंने उसे नहीं कहा। गुशन ये मैसेज पढ़कर कहने लगता है कि तुम उसे क्या कहना चाहती थी। चलनिंग कहती है कि मैं उसे ये कहना चाहती थी कि एक क्लोन शीप की तरह तुम्हारे पास भी जीने के लिए सिर्फ छह साल हैं। गुशन ये देखकर और भी डिसअपॉइंट हो जाता है कि चलनिंग को तो इस पर बहुत ही गुस्सा है। इसके बाद चलनिंग को अपने लिए अपार्टमेंट मिल जाता है। अब बाद में नाइन बिजनेस यूनिट के कुछ मेंबर्स बैठे होते हैं। यहाँ पर चिनलिंग के डिपार्टमेंट का मिस्टर वांग भी आता है जो इनके साथ आकर बैठ जाता है। यहाँ पर एक लड़का होता है जो इनको दिखा रहा होता है कि हमने एक बहुत ही अच्छी एनिमेशन क्रिएट की है। ये सबको ये एनिमेशन दिखाने लगता है, कहता है कि तुम लोग को रूल याद है ना कि कोई भी पिक्चर नहीं लेगा, लेकिन ये मिस्टर वांग चुपके से इसकी पिक्चर ले लेता है। गोशन अब चनलिंग को मैसेज करता है कि मैं तुमसे माफी मांगना चाहता हूँ। इतने में चनलिंग को एक कॉल आ जाती है। कहने लगता है कि असल में मैं गोशन हूँ, उस दिन जो कुछ भी हुआ उसके लिए मैं तुमसे माफी मांगता हूँ। लेकिन चनलिंग को ये मैसेज रिसीव नहीं होता और उससे पूछती है कि तुम किस लिए मुझसे माफी मांगना चाहते हो, लेकिन चनलिंग ये मैसेज अपनी ग्रुप चैट में कर देती है। इसीलिए ये तीनों भी ऑनलाइन होकर कहने लगते हैं कि हमें नहीं मालूम था कि गोशन कभी किसी से माफी भी मांगेगा। चनलिंग कहती है कि मुझे माफ करना, मैंने ग्रुप चैट में मैसेज कर दिया। गोशन ने भी अपना मैसेज सेंड नहीं किया होता। ये सब देखने के बाद ये चनलिंग को ये सेंड ही नहीं करता। आज होंगजिया चनलिंग को अपने ऑनलाइन फ्रेंड से मिलवाने के लिए लेकर आई होती है और जब ये लड़का आता है तो इसकी एज काफी ज्यादा होती है। देखकर होंगजिया चौंक जाती है, लेकिन इसने होंगजिया को जो पिक्चर भेजी होती है वो किसी और की होती है। ये बात सुनते ही चनलिंग को तो बहुत गुस्सा आ जाता है और इतने में ही यहाँ पर गोशन भी आ रहा होता है। चनलिंग इसको गुस्से में कहने लगती है कि जिस रिलेशनशिप में सच्चाई नहीं होती वो कभी भी ज्यादा देर तक नहीं रह पाता। इस बार तुमने अपनी अपीयरेंस के बारे में झूठ बोला है, क्या पता कि तुम अगली बार किस बारे में झूठ बोलो। गोशन भी चनलिंग की कही हुई सारी बातें सुन लेता है। चनलिंग इस पर बहुत गुस्सा करती है और इसको यहाँ से भगा देती है। अब जब चनलिंग होंगजिया को लेकर यहाँ से जा रही होती है तो उसकी नजर गोशन पर पड़ती है, लेकिन ये गोशन को इग्नोर करके यहाँ से चली जाती है। जब ये दोनों ऑफिस आती है तो होंगजिया कहती है कि मैं अपना पर्स तो कैफे में ही भूल आई हूँ। ये जल्दी से उसको लेने के लिए चली जाती है। गोशन भी चनलिंग के साथ लिफ्ट के बाहर आकर खड़ा हो जाता है। जैसे ही दोनों लिफ्ट में आते हैं तो दो और लोग भी लिफ्ट में आने लगते हैं, लेकिन गोशन कहता है कि क्या आप लोग प्लीज नेक्स्ट लिफ्ट का वेट कर सकते हैं। ये ऐसा करने के लिए मान जाते हैं। चनलिंग कहती है कि इन चंद दिनों में तुमने मुझसे बात करने की बहुत सारी अटेम्प्ट्स की हैं। चनलिंग कहती है कि मैं जानती हूँ कि तुम मुझसे माफी मांगना चाहते हो, लेकिन किसी को रिजेक्ट करना नॉर्मल बात है। हालांकि तुम काफी रूड थे, लेकिन मुझे इससे कोई फर्क नहीं पड़ता। तुम्हारी माफी मांगने का कोई भी फायदा नहीं, क्योंकि मैं पहले ही मूव ऑन कर चुकी हूँ। ये सब सुनकर गोशन चनलिंग से कहता है कि मैं कैंपस हंक हूँ। इसी मोमेंट पर episode 7 खत्म हो जाती है।